किसान साथियों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त सुनील मलिक और आप देख रहे हो अपना मनपसंद यूट्यूब चैनल Agriculture Expert. आज के इस वीडियो में किसान भाइयों के लिए लेकर के आया हूं सरसों की खेती से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। पिछले दो तीन दिनों से बहुत सारे किसान भाइयों के सवाल आ रहे हैं
कि हर साल हमारे खेत में रुखड़ी या मरगोजा खरपतवार काफ़ी ज़्यादा मात्रा में उगता है, तो इस साल हम समय से पूर्व ऐसा क्या करें जिससे हमारी सरसों की फसल को रुखड़ी या पैरासाइट जो है, टोटल रूट पैरासाइट इसको अपने कह सकते हैं, पूर्ण जड़ परजीवी खरपतवार, इससे बचाया जा सके। सबसे पहले तो किसान भाइयों आपको बता दूं कि ये एक पूर्ण जड़ परजीवी खरपतवार है जो हमेशा सरसों की जड़ों में ही उगता है। जिन क्षेत्रों में मरगोजा परजीवी खरपतवार की समस्या हो वहां बिजाई के 50 दिन बाद, यानी जब आपकी सरसों की बुआई किए 50 दिन हो जाएं तो 50 एम एल ग्लाइफोसेट इकतालीस परसेंट एस एल को 150 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ यदि आप छिड़काव करते हैं तो भी इसको कुछ हद तक कंट्रोल किया जा सकता है। ध्यान रखें कि छिड़काव करते समय खेत में पर्याप्त मात्रा में नमी होना काफ़ी ज़रूरी है, यानी या तो पानी लगा हुआ हो या फिर बरसात हुई हो तो नमी हो उस टाइम ही आपको इसका स्प्रे करना है। और छिड़काव हमेशा फ्लैट नोजल से करें। और स्प्रे करने के लिए हमेशा नैपसेक स्प्रेयर यानी अपने जो टंकी या ढोलकी किसान भाई बोलते हैं उसका ही प्रयोग करें। ट्रैक्टर माउंटेड स्प्रेयर यानी जो ढोल है ट्रैक्टर वाला उसे स्प्रे ना करें, क्योंकि ट्रैक्टर माउंटेड स्प्रेयर में प्रेशर काफ़ी ज़्यादा होता है। ऐसे में जो छिड़काव है वो पौधों पर ज़्यादा होगा और जो जड़ क्षेत्र है वहाँ पे कम रहेगा, तो फसल को नुकसान होने की आशंका रहती है। किसान भाई टंकी या ढोलकी से स्प्रे करते समय भी इस बात का खास तौर पे ध्यान रखें कि छिड़काव जो पौधे के तने यानी कि जड़ क्षेत्र के आसपास ही हो, पत्तियों पर ग्लाइफोसेट दवा ना लगे, जिससे कि पौधों को नुकसान कम से कम पहुंचे। इसके अलावा रुखड़ी या मरगोजा खरपतवार का अभी तक कोई स्थायी समाधान कृषि वैज्ञानिक नहीं ढूंढ पाए हैं। यही एकमात्र तरीका है जिससे कुछ हद तक ग्लाइफोसेट दवा छिड़क करके आप कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको खेती किसानी से जुड़ी और कोई भी जानकारी चाहिए, आपके मन में कोई डाउट, शंका या सवाल है, तो आप अपना सवाल वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जितना जल्दी हो सके आपको उसका जवाब मिल जाएगा। जानकारी पसंद आए तो इसे अधिक से अधिक लाइक व शेयर जरूर करें और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.